डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली एट टेग टीवी टेग टीवी अप्टेट्स यू अबाउट करोना सिचुएशन इन कैनडा एंड अराउंड दे गलोग कैनेडा के वजीर आज़न ट्रम्प के मुजाहिन के साथ सिलूक के सवाल पर सकते में चले गए 20 सेकिंड तक हामोश रहे कैनेडा भर में करोना वार्थ के पहलाओं को सिलसला जारी करोना वार्थ से मतासर होने वारे अफ्राप की तादाद 92,410 हो गई है पुर तशद्द गरिफतारी की वीडियो मनजर आम पर आने के बाद कलोबना माउंटी की तहकिकात जारी है आंटेरियो की कमपनी करोना वार्थ से जल्द और असान टेस्ट बनाने में मस्रूफ 20 मिनिट में वार्थ की शनाफ की जाएगी मौन्ट्रियाल में करोना का जोड तूटने लगा शोबह सेहत के ओधेदार दूसरी लहर से निपटनी की तैयारियों में मस्रूफ अमरीका की आदी से ज़्यादा अबादी ने सज़ाद ट्रम को नसल परस्त करार दे दिया दूनिया भर में करोना वार्थ से मतासरा फ्राद की तादा 64,74,391 हो चुकी है जबके इस से हलाकतیں 3,82,480 हो गई समंद्री तूफान का खत्रा मुंबई में कर्फ्यू नाफिस हुकाम की जाने से लोगों से घरों में रहने की अपील की गई है माहिरीन का कहरा है कि मौन्ट्रियाल में करोना वार्थ की दूसरी लहर में कहीं ज्यादा कॉन्ट्रेक्ट ट्रेसर्स की जरूरत होगी मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में मौन्ट्रियाल में करोना वायरस के दूसरी लहर की कहीं जादा कॉन्टैक्ट ट्रेसर्स की जरूरत होगी मौन्ट्रियाल में मसलसल दो दिन से करोना वायरस के केसिस में नुमाया कमी देखने में आई है तो इस बात का इशारा है कि तवील अर्से से कैनेड़ा में वबाई अमरास का मरकस कहलाने वाले शहर में करोना वायरस पाबू पाया जा रहा है ताहम पसे पर्दा मॉंट्रियाल के शुबह सेहत के उधिदार करोना वायरस की ममकिना दूसरी लहर की तयारी कर रहे हैं बत्तरीन सूरतिहाल के तहद हुकाम करोना वायरस की मौजूदा तादाद से दस गुना जादा से निमटने का सोच रहें कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग टीम के इंचार्च का कहना है कि इस हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता कि दूसी लहर कब आईगी ऑन्टैरियो के एक कमपनी का कहना है कि वो करोना वायरस के लिए एक नया टेस्ट तैयार कर रही है जो हाथ की हतेली में फिट हो जाएगा और 20 मिनट में ये मालूं किया जा सकेगा कि कोई इस वायरस से मतासिर हुआ है या नहीं इस हवाले से मजीद जानते हैं ऑन्टैरियो के एक कमपनी का कहना है कि वो करोना वायरस के लिए एक नया टेस्ट तैयार कर रही है जो हाथ की हतेली में फिट हो जाएगा और 20 मिनट में ये मालूं किया चा सकेगा कि कोई इस वायरस से मतासिर हुआ है या नहीं ये टेस्स इस वक्त अपने तहकी की मराहिल में है विफाके हुकुमत ने हाल ही में इस ख्याल को हकीकत में बदलने की उमीद में नैशनल रिजर्फ कॉंसल आफ कैनेडा एन आरसी के जरिये कमपनी को तीन लाग डॉलर का एवार्ड दिया है Deep Biologics के CEO का कहना है कि इस फंड की बदलत उनकी कमपनी आएंदा तीन मा के अंदर क्लिनिकल सैंपल टेस्टिंग शुरू करने के लिए तयार होगी जिन तरीकों की हम तहकी कर रहे हैं वो लो आफ से मुतालिक होंगे दही लाकों और Point of Care डिवाइसे में थूक की जाँच सादा अमली है जो इस मनसूबे का मकसद है किलोवना पुलीस के एक अफसर ने नियूस कॉंफरेंस में कहा कि एक शथ घर तावन पसंद था और इसने दो अफसरान से लड़ाई की जब उन्होंने इसे गिरिफतार करने की कोशिश की तफसिलात इस रिपोर्ट में पूर तशब्द गिरिफतारी की वीडियो मनजर आम पर आने के बाद के लोवना मॉन्टी की तहकीकात जारी है 12 सेकंड की वीडियो में दिखाया गया है कि RCMP आफसर बार बार इस शक्स को मुक्के मार रहा है जिसे दो अफसरान रोक रहे है मस्कुरा वीडियो में हफ़ते की राग की जाने वाली गिरिफतारी का एक हिस्सा दिखाया गया है जिसमें पुलिस मुबईना तोर पर एक नशावर शक्स की इतला पर वहां पहुंची थी जो एक गाड़ी के अंदर से मिला था केलवाना पुलिस के एक अफसर ने निउस कॉन्फरंस में कहा कि ये शक्स गहर तावन पसंद था और उसने दो अफसरान से लड़ाई की चब उन्होंने उसे गिरिफतार करने की कोशिश की मुच्टबा शक्स ने अफसरान के साथ तावन करने से इंकार कर दिया लहाजा उन्होंने बैक अप के लिए तीसरे अफसर को बुलाया मुच्टबा शक्स के साथ मार पीट करने वाले अफसर की मालूमाद जारी नहीं की गई अमरीकी सदर से मतालब सवाल का जवाब देने से पहले कैनेडिन वजीर आज़म जस्टिन टूडो 20 सेकिंड से ज्यादा का तवक्फ करके सोचते रहे और फिर बोले कैनेडिन शेहरी अमरीका में होने वाले इस वाकिये को खौफ की नजर से देखते हैं मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में कैनेड़ा के वजीर आज़म ट्रॉम्प के इतिजाजियों के साथ सलूग के सवाल पर सत्ते में चले गए सहाफी ने जस्टिन टोडो से अमरीका में मुझाहिरीन पर आसू गैस के इस्तमाल पर इधार राय तलब किया कि अमरीकी सदर किस तरह लोगों को दबाने के लिए ताकत का इस्तमाल कर सकते हैं सहाफी ने कहा कि अमरीकी सदर मुझाहिरीन को रोकने के लिए अमरीकी फॉश से मदद तलब करने का भी कहते हैं इस सवाल का जवाब देने से पहले केनेडियन वजीर आजम जोस्टिन चुड़ो 20 सेकंड से जादा का तवक्फ करके सोचते रहे और फिर बोले केनेडियन शहरी अमरीका में होने वाले इस वाकिय को खौफ की नज़र से देखते हैं गुजिशता रोज होने वाली न्यूस ब्रीफिंग में जब रिपोर्टर ने जस्टिन चुड़ो से सवाल किया कि अमरीका में मुझाहरीन के खलाफ अमरीकी फौच के इस्तेमाल से मुझालिक अमरीकी सदर के बयान को वो किस तरह देखते हैं तो टूडो ने जवाब दिया कि अमरीका में जो कुछ चल रहा है कैनेडियन शहरी उसको खौफ की अलामत समझते हैं तहाफी ने गुजिशता रोज मुझाहरीन परासू गैस के इस्तमाल और स्पेशल फोर्स की मदद से उनको हटाने से मुझालिक भी सवाल किया कि क्या या इंदा सदार्ती इंतखाब पर असर अंदास हो सकता है जिस्टिंटूडो ने कहा कि ये वक्त है कि लोगों को एकषटा किया जाए और उनको साथ लेकर चलना चाहिए उनों ने कहा कि ये देखने की जरूरत है कि इतने सालों से आ wokर क्या नाइंसाफी होती आ रही है जिसके खलाफ लोग आवाज उठा रहे हैं उन्होंने ये भी कहा किनेडा में भी नसल परस्ती के खलाफ उठने का वक्त है और हमें क偃भ केनेडा में भी नसल परस्ती के तासुर को खतम करना जाहिए صحافی نے پھر سے امریکی صدر کے الفاظ اور اس پر عمل درامت سے متعلق سوال کیا تو کینیڈین وزیراعظم نے کہا کہ بطور کینیڈین وزیراعظم میرا کام کینیڈا کے لوگوں سے متعلق بات کرنا اور ان سے متعلق سوچنا ہے آخری اطلاعات کے مطابق کینیڈا بھر میں کرونا وائرس کے باعث حلاق ہونے والے افراد کی تعداد 7,395 تک جا پہنچی ہے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں کینیڈا بھر میں کرونا وائرس کے پھلاو کا سلسلہ جواری ہے آخری اطلاعات کے مطابق کینیڈا میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 92,410 ہو گئی ہے آخری اطلاعات کے مطابق مل بھر میں کرونا وائرس کے باعث حلاق ہونے والے افراد کی تعداد 7,395 تک جا پہنچی ہے کیوبک صوبہ کرونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے تاہم وہاں اب کرونا وائرس کے کیسز میں کمی آنے لگی ہے जहां 51,593 अफराद में करोना वायरस की तद्दीक हो चुकी है जबके सूबे में करोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादा 4,713 तक पहुँच चुकी है औंटेरियो में करोना वायरस से 28,709 अफराद मुतासिर हुए है जबके हलाक होने वाले अफराद की तादाद 2,293 है अलबर्टा में 7,056 अफराद करोना वारस से मतासिर हुए है जबके 143 अफराद करोना वारस के बाइस हलाक हो चुके है बिटिश कोलंबिया में अब तक 261 अफराद में करोना वारस की तजदीक हुई है जबकि सूबे में कुरोना वारस से होने वाली हलाकतों की तादात एक सो पैसिट है अमरीका की आदी से जादा आबादी ने सदर ट्रॉम्प को नसल परस करार दे दिया इस बाद का इनकिशाफ हालिय सर्वे में हुआ इस हवाले से मजीद जानते हैं अमरीका की आदी से जादा अबादी ने सदर टरॉम्ब को नसल परस करार दे दिया इसबात का इंकिशाफ हालिया सर्वे में हुआ जहां 52 फीसद अमरीकियों ने कहा कि वो अमरीकी सदर डानल्ड ट्राम्प को नसल परस समझते हैं सर्वे में शामिल 37 फीसद अमरीकियों के ख्याल में ट्राम्प नसल परस नहीं है सदर्ट ट्राम को हरीर सियासी जमाद डेमोक्रेट के सैनिटर्स भी नसल परस करार दे चुके हैं सर्वे के मताबिक सदर्ट ट्राम को नसल परस समझने वालों में डेमोक्रेट सियाफ फार्म और लातीनी अमरीकन्स की तादा जादा है जबके रिपाब्लिकन्स में से भी 13 फीसद ने सदर ट्राम्प को नसल परस परस करार दिया सफेद फार्म अमरीकियों की इस बारे में मुनकस्म राय सामने आई मुजी करोना वारस के मरीजों और इस से अमवात में दुनिया भर में रोज बरोज इजाफा हो रहा है मुजी करोना वारस के मरीजों और इस से अमवात में दुनिया भर में रोज बरोज इजाफा हो रहा है ये वबा कहीं तो शिद्ध इख्यार कर गई है और कहीं उसका जोड तूट चुका है या किसी मुल्क में उसके इसरात ना होने के बराबर है दुनिया भर में करोना वारस से मुतासरा फराद की तादा 64,74,391 हो चुकी है जबके उस से हलाकते 3,82,489 हो गई करोना वारस के दुनिया भर में 30,2,314 मरीज अब भी अस्पतालों और करंटीना मराकिस में जिर इलाज है जिन में से बेश्टर की हालत तश्वीश नाक है जबके 30,66,598 मरीज से हत्याब हो चुके हैं अमरीका ताहल करोना वारस से सबसे जादा मुतासरा मुल्क है जहां ना सिर्फ करोना मरीज बलके उस से हलाकते भी अब तक दुनिया के तमाम मुमालिक में सबसे जादा है करोना वारस से रूस में कुल अमवाद 5,037 हो गए जबके उसके मरीजों की तादाद 4,23,741 हो चुकी है इस पिन में करोना के अब तक 2,87,012 मुसद्ध का मुतासरीन सामने आए हैं जबके इस वाबसे अमवाद 27,127 हो चुकी है हندوستانी रियासत महाराश्टर के दारोलवाद 25 में समंदरी तुफान के खटरे के पेशे नजर कर्फ्यो नाफिस कर दिया गया है हुकाम की जौनिब से लोगों से घHरों में रहने की अपील की गई है जबके उनसे कहा गया है कि दो से तीन दिन का राशन जमा कर लें और अपने लैपटॉप और स्मार्ट फॉन्स भी मुकमल चार्च कर लें क्योंकि तुफान के दौरान मुंबई शहर की बिजली कई घंटेों तक बंद भी की जा सकती है दूसी जाने भारती महक में मौसमियात ने खबरदार किया है कि बहरे अरब में बनने वाला समदरी तुफान साइकलों नसारगा 11 किलो मीटर फी घंटे की रफ़तार से रियासत महराश्टर के शुमाली हिस्से की तरफ बढ़ रहा है जबकि मौबई एरपोर्ट के लिए 50 परवाजों में से सिर्फ 19 को टेक आउफ और लेंडिंग की जासत दी गई है भारती महक में मौसमियात का कहना है कि समदरी तुफान निसारगा की शिदत में मुसलसल इजाफा हो रहा है और वो महराश्टर के साहिली इलाकों से टकराया जाएगा टैक टीवी के पाकसान स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैक टीवी यूट्यूब पर टैक टीवी का चैनल सब्सक्राइब कीजिये और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाई किसी किसम का चैलेंजिंग जमाना हो टैक टीवी अपने व्यूज और न्यूज लाने में देर नहीं करता आपका तावन भी हमें चाहिए टैक टीवी को अगर आप स्पॉंसर्स कर सकें आप इश्तहार दे सकें तब भी हम आपके बहुत शुकर गुजार होंगे